Zelensky को नेटो से टैंक मिलने लगे हैं, लेकिन उनके लिए बुरी खबर यह है कि रूस ने यूक्रेन के नए टैंक को घेरकर मारने की तैयारी कर ली है। ज़ेलेंस्की को भी लग रहा है कि नए टैंक, खासकर लेपर्ड टू, putin का आसान टारगेट बन सकते हैं।
यूक्रेन पहुंचे लेपर्ड टू टैंक, शुरू होगी बैटल ऑफ टैंक्स। ज़ेलेंस्की जीतेंगे हारी बाजी। यूक्रेन में बनेगा टैंक का कब्रिस्तान। तेईस मार्च को रिलीज हुए इस वीडियो की बदौलत पूरी दुनिया को पता चल गया कि ज़ेलेंस्की को जिस हथियार की सबसे ज्यादा जरूरत थी वो यूक्रेन पहुंचना शुरू हो गया है। इन तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि इन टैंक्स को यूक्रेन भेजने के लिए एक कार्गो प्लेन में लोड किया जा रहा है। दरअसल नॉर्वे ने यूक्रेन को जर्मनी के बने आठ लेपर्ड टू टैंक दिए हैं। जर्मनी के लेपर्ड टू टैंक को नेटो की मसल पावर कहा जाता है और इन टैंक्स के यूक्रेन पहुंचने के बाद एक बात तो तय है कि बहुत जल्द यूक्रेन के बैटल फील्ड में अब बैटल ऑफ टैंक्स दिखने वाली है, क्योंकि जर्मनी के लेपर्ड टू टैंक के अलावा अमेरिका के एब्राम्स टैंक और ब्रिटेन के चैलेंजर टू टैंक यूक्रेन पहुंचने वाले हैं। यूक्रेन को नेटो और अमेरिका से रूस के खिलाफ करीब सौ टैंक मिलने वाले हैं, लेकिन रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि रूस का मुकाबला करने के लिए यूक्रेन को अठारह सौ टैंकों की जरूरत है और इतने टैंक जुटाने में नेटो को करीब एक साल का वक्त लग सकता है। टैंक किसी भी सेना के अगुआ दस्ते में होते हैं और वो इन्फेंट्री के लिए रास्ता साफ करते हुए आगे बढ़ते हैं। आइए पहले आपको ये बता दें कि आखिर यूक्रेन को कौन कौन से बैटल टैंक मिल रहे हैं। जर्मनी यूक्रेन को अपना लेपर्ड टू टैंक दे रहा है। लेपर्ड टू जर्मनी का मेन बैटल टैंक है।
लेपर्ड टू का वजन बासठ टन है। ये टैंक सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। इसकी फायरिंग रेंज पांच किलोमीटर तक है। दावा किया जा रहा है कि लेपर्ड टू टैंक रूस के टी सेवेंटी टू टैंकों को करीब दो किलोमीटर की दूरी से तबाह कर सकता है। जर्मनी के अलावा अमेरिका यूक्रेन को अपना एम वन एब्रम्स टैंक दे रहा है। एब्रम्स टैंक को एक ताकतवर टैंक माना जाता है। एम वन एब्रम्स टैंक का वजन सत्तासठ टन है। ये टैंक बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। एम वन एब्रम्स टैंक की ऑपरेशनल रेंज पाँच सौ किलोमीटर है। एब्रम्स टैंक तीन किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है। ब्रिटेन भी zelenskyy को अपना चैलेंजर टू बैटल टैंक दे रहा है। चैलेंजर टू ब्रिटेन का मेन बैटल टैंक है। चैलेंजर टू टैंक का वजन पचहत्तर टन है। ये टैंक उनसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। चैलेंजर टू टैंक की ऑपरेशनल रेंज साढ़े पांच सौ किलोमीटर है और चैलेंजर टू टैंक आठ किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है। अमेरिका और नेटो के किलर टैंकों का यूक्रेन आना zelenskyy के जवानों का जोश तो जरूर बढ़ाने का काम करेगा, लेकिन यही ताकतवर टैंक zelenskyy के लिए मुसीबत का सबब भी बन सकते हैं। और रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि इस मौसम में जब ये टैंक यूक्रेन पहुंचेंगे तो zelenskyy इनका सीमित इस्तेमाल ही कर पाएंगे। चूंकि यूक्रेन में मार्च और अप्रैल के महीने में बर्फ पिघलेगी तो जमीन दलदली हो जाएगी और यूक्रेन को मिलने वाले तमाम टैंक इतने वजनी हैं कि वो कीचड़ में फंस जाएंगे। यूक्रेन जंग की शुरुआत में ही पूरी दुनिया रूस के भारी भरकम टैंकों की हालत देख चुकी है। दरअसल रूस ने लड़ाई के शुरुआती चरण में ही belarus के रास्ते अपने टैंकों की एक बहुत लंबी कतार सीधे यूक्रेन की राजधानी कीव को घेरने के इरादे से जंगे मैदान में उतार दी थी, लेकिन उसके टैंक कीव पहुंचने से पहले ही या तो कीचड़ में या फिर दलदली जमीन में फंस गए। इसके बाद कैसे यूक्रेन की सेना ने रूसी टैंकों को ड्रोन और एंटी टैंक मिसाइलों से आसानी से निशाना बनाया, ये भी पूरी दुनिया ने देखा। आज भी putin की फौज के टैंक यूक्रेन की जेवलिन जैसी फायर एंड फॉरगेट मिसाइलों के निशाने पर हैं। इसके अलावा यूक्रेन के पास ब्रिटेन और स्वीडन में बने next generation light anti tank weapon यानी एनलॉ भी हैं। इतना ही नहीं, पश्चिमी देशों से यूक्रेन को मिले हजारों man portable air defence system यानी मैन पैड्स के जरिए भी यूक्रेन ने रूस के सैन्य काफिलों को टारगेट किया। इनमें स्ट्रेला, इग्ला और स्ट्रिंगर जैसी मिसाइलें हैं। इनके जरिए यूक्रेन ने रूस को बड़ा नुकसान पहुंचाया है। आज भी यूक्रेन के अलग अलग शहरों में हाईवे पर तबाह हुए रूसी टैंकों के कब्रिस्तान देखे जा सकते हैं। दरअसल यूक्रेन जंग में putin की सेना को भारी नुकसान उठाना पड़ा है और यूक्रेन की सड़कें रूस के टैंकों का कब्रिस्तान बन गई हैं। पूरी दुनिया में अपनी ताकत के लिए जाने जाने वाले टी सेवेंटी टू और टी नाइंटी जैसे घातक टैंक भी बेअसर साबित हुए।